हो गया एलान इस दिन जारी होंगे यूपी बोर्ट के रिजल्ट बच्चों का इंतजार हुआ खत्म आ रहा मेहनत का परिनाम यूपी बोर्ट के परिक्षा में श्रामिल 55 लाग से अधिक स्टूडेंट्स बेसबरी से रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं वही ने तीजों के अगर बात करें तो यूपी एमेस्पी की अधिकारिक वेबसाइट यूपीमेस्पी.edu.in और यूपीरिजल्ट्स.nick.in और यूपीमेस्पीरिजल्ट्स.up.nick.in पर जारी किये जाएंगे परिक्षा का आयोजन 22 फरवरी से 9 मार्च 2024 तक किया गया था लेकिन ऐसे में हर किसी को रिजल्ट का इंतिजार है लेकिन सवाल ये है कि आखिर कब तक परिनाम जारी किये जाएंगे मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ये 25 अपरेल तक होगा बोर्ड ने हाला कि अभी तक अधिकारिक घोशना इसकी नहीं की लेकिन कौपी चेकिंग की प्रक्रिया पूरी हो चुकी वहीं 2023 में यूपी बोर्ड दसवी और बारवी परिक्षा का रिजल्ट एक ही दिल यानि कि 25 अपरेल को ही घोशित किया गया मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस बार भी हाई स्कूल और इंटरमेडियेट के नतीजे 25 अपरेल को जारी किये जा सकते हैं हाला कि अभी यूपी एमेसपी ने रिजल्ट की कोई भी डेट जारी नहीं यूपी बोर्ड परिक्षा 2024 के लिए 55 लाग से अधिक लड़के लड़कियों ने रेजिस्ट्रेशन कराया वहीं परिक्षा केंद्रों पर अधिक सकती के कारण 3 लाग से अधिक स्टुडेंट्स ने एक्जाम छोड़ दिया थे दसवी और बारवी की बोर्ड परिक्षाएं 22 फरवरी से शुरू होकर 9 मार्श 2024 तक चली थे दोनों कक्षाओं के उत्तर पुस्तिकाएं की मुल्यांकन के लिए एक लाग से तालीस हजार सतानवे परिक्षफ निउगत किये गए थे और मुल्यांकन प्रक्रिया 31 मार्श को पूरी हुई थे चली अब आपको स्टेप बाइ स्टेप बताते ही कि आखे रिजल्ट कैसे देखा जाए यूपी MSP की अधिकारिक वेबसाइट यानि की upmsp.edu.in पर जाए दूसरा होंपेज पर दसवी रिजल्ट 2024 बारवी रिजल्ट 2024 के लेंग पर क्लेक करें तीसरा अब स्टुडेंट्स रोल नंबर और जन्मति थी दर्श करें पांच बार रिजल्ट आपकी स्प्रीन पर आज आएगा वहीं पिछली पांस सालों में किस डेट को आये हैं रिजल्ट ये भी आपको बताते हैं दोजार तेईस में 25 अपराइल, 2022 में 18 जून को, 2021 में 31 जून को, 2020 में 27 जून को और 2019 यूपी बोर्ट दसवी और बारवी का रिजल्ट 27 अपराइल को घोशित किया गया था, अब ऐसे में देखना होगा कि आखिरकार 2024 में जो दसवी और बारवी का रिजल्ट आना है, वो किस डेट को आएगा, क्योंकि देखा जाए तो बात की जारी है 25 अपराइल की, हो सकता है कि 17 अपराइल को भी रिजल्ट घोशित किया जाए, इस पूरी रिपोर्ट को लेकर क्या आपकी क्या कुछ उड़ाया है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और ऐसी तमाम बड़ी ख़बरों से जोड़े रहने के लिए देखते रहें, नीज़वान इंटेश्